नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश की पीसीएस अधिकारी jyoti maurya और उनके पति alok maurya की कहानी सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रही है। पिछले 2 हफ्ते से इस पर चर्चा हो रही है। आज इस कहानी में नया मोड़ आया। prayagraj family court में तलाक की अर्जी पर सुनवाई थी। jyoti maurya छुट्टी न मिलने की वजह से नहीं पहुंच सकी, लेकिन alok maurya ने अपना बयान दर्ज कराया और साफ साफ कहा कि अपनी बेटियों की खातिर वो ज्योति के साथ रहना चाहते हैं। इस दौरान जो नई बात पता चली वो ये कि कोर्ट में जो शादी का कार्ड लगाया गया है उसमें ग्राम पंचायत अधिकारी या ग्राम विकास अधिकारी alok maurya के नाम के नीचे नहीं लिखा गया है। मतलब साफ कि alok maurya को फंसाने के लिए, झूठा साबित करने के लिए सोशल मीडिया पर कार्ड वायरल किया गया, क्योंकि वायरल कार्ड में ग्राम पंचायत अधिकारी संक्षिप्त में लिखा हुआ है। इसको लेकर के alok maurya के वकील ने सीधे सीधे निशाना साधा है jyoti maurya की तरफ कि ये सब कुछ कूटरचित है और जानबूझ करके किया गया है। दूसरी बात ये पता चली है कि जो तीसरा किरदार है जिसकी वजह से ज्योति और आलोक के वैवाहिक जीवन में तूफान आया, उस शख्स का नाम है महोबा के होमगार्ड के जिला कमांडेंट manish dubey. उनके खिलाफ भी alok maurya ने शिकायत की थी, जिसकी जांच हुई। DIG ने जांच की है और जांच रिपोर्ट अपनी डीजी होमगार्ड को भेज दी है। खबरों के मुताबिक उसमें उन्होंने manish dubey को दोषी पाया है। manish dubey ने एक नहीं, दो नहीं, 3-4 लड़कियों से, महिलाओं से उनका संपर्क व संबंध था और जिस महिला होमगार्ड के बारे में कहा जा रहा है कि उसने भी शिकायत की, उसको वो अकेले में बुलाते थे, ऐसी बात सामने आई है। यानी कि alok maurya ने ज्योति को लेकर के manish dubey की जो शिकायत की थी वो भी शिकायत सही पाई गई है, ऐसी रिपोर्ट आ रही है। ऐसे में अब manish dubey के खिलाफ कार्रवाई तय मानी जा रही है, क्योंकि इसी रिपोर्ट का इंतजार हो रहा था। पिछले दिनों manish dubey की पत्नी और डीजी होमगार्ड का में बातचीत काफ़ी वायरल हुआ था, जिसमें कि जिन्हें डीजी होमगार्ड बताया जा रहा है वो कहते हुए सुनाई दे रहे हैं कि इसकी 3-3 लड़कियों के साथ संबंध को लेकर के शिकायत है। यानी कि jyoti maurya को लेकर के जो alok maurya ने शिकायत की है वो इकलौती शिकायत नहीं है। ऐसे में अब manish dubey का बचना मुश्किल है और उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई हो सकती है, वो निलंबित भी हो सकते हैं। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.